होती दा सेमी फाइनल मैच शुरू होन जा रहे है पार्टी टीम मेधाम देविच उतरेगी एक बार फिट तो और हुन तक दे उलम्पिक्स दे मैचिस दा सिख जिकर के रिये ता शांदार परदर्शन रहाए और इस शांदार परदर्शन दे दम दे उतरी बहुत सरी उमीदा पूरा देश लगा रहे है आज फार्टी होकी टीम तो मैं शुरूबात करें जा रहे हैं कहम खाबर दिनाल इस पूरे मुकाबर दिनाल जुड़ी होई उस तो बाद असी रुख करांगे आज से साड़े महमा आना दिनाल जिना दिनाल गालबात होईगी और समझन भी कोशिश करांगे कि फार्टी टीम आज केड़ी स्ट्रेटीजी देना उलता दिया पैरिस उलम्पिक देविच महमुकाबला टाई कंटे बाद होकी दा सेमी फाइनल मैच फोन जा रहे है तब पैरिस देविच जैहो पैरिस देविच जैहोदा इक होर माका डेफिनेटली तोसी कह सकते हूँ कि आज इंडियन होकी टीम देकोड होएगा और बहुत सरी उमीदा ने और उमीदा इस करके भी बात जान दिया ने क्योंकि हूं तक भी इस तरीके दी परफॉर्मेंस रही है और खासता और दी क्व डेफिनारच ने समी-फाइनल दिवेच इनफेक्ट चार धेविच हो भी तिन रही आने क्योंकि एकाड शऱय मुकाबला होस fede क्योंकि निजलेंट्स ते सेंडे विच अदे ने ने ूटैर मुकाबला चार सिफरें लिए जितके एंट्री कर लिए है पॉइनल देविच इस दा मतलब है कि आज मुकाबला पार्टी टीम जिती है ता फिर फाइनल देविच मैच होएगा निजल एंड्स देना और रभनागरिया जेहा होगे पर जेकर आज दे मुकाबले देविच जित नसीब नहीं हुंदी ता फिर ब्राउंस मैडल मैच अगले ओलमपिक मैं मैं मेडल का रंग बजल दूगा और वो समया गया है आज रात को ही मैडल का रंग बदल जाएगा और आठ तारिक को देखना के बारतिया टीम गोल्ड मैडल लेके पर्चमलेर आएगी उदर पैरिस के अंदर और पूरी पूरी उमीद है बले ही अम पंदरा मेंबर से खेल रहे हों लेकिन हमारे पंदरा भी सारे के सारे बहुत अच्छा परदाशन कर रहे हैं जैसा कि हम ने देखा के सोनीपत के एक नैन जो लड़का भी से एक नैन है उसने बहुत ही फंटास्टिक गोल्ड उसके अस्टेलिया पर भी मारा और उसके बाद इसमें बेल्टेन को भी उसने ऐसे यान के छका के रखा बिल्कुल और सुमीत जो इस गाउं से है उसने तो बस हाला के उने टीशेट ने उचाल दी थी अपनी यह बहुत जाद अची बात नहीं है लेकि तो खुछी तो थी खुछी थी वो तो सारा गाउं ही जूम रहा है और हमारे यहां भी एक दो बच्चे ने आसे निकाल दी इसी दिन यहां प्रैक्टिस में भी के वही उदर भी हम जीत गहें दर भी हम एसा ही कर रहे हैं तो कि दिन का ही मैश था जैसे मैश खतव हुआ हम लोग भी दर राय थे पुना प्रैक्टिस वे और जहां तक खेल गी बात है जर्मन टीम कोई कमजोर टीम नहीं कभी भी हाला जैसे हम उनको नहीं अरा सकते हम उनको अरा सकते और पिछले दो साल में मैंने भी देखा है प्रो लीक में या और कोई सीरीज वीरीज होती है फ्रेंडी मैंचीज या कोई चोटे-चोटे टूनामेंट होते हैं उसमें हमने हर एक टीम को रहा है और अब हमारी मुझे लगत परिबारान देवलों इस समय उमीधां बहुत सारी है ने तो मीधा दिनाल नाल नसरां भी ओना दिया गया ने कि इस में पैरेज देवते की पैरेज देवेच आज दे मुकाबलेच की होंदा है वैं सब तो बलात अतारूफ करवान थाज में मेहमान सा डिनाल जोड़े ने म मेरे नाल स्टूडिय दे विछ मौझूद में बलजीच सिंग जी होकी देनाल जोड़े रहे ने बहुत-बहुत सब्सक्राइब देखो बहुत चर्चा हो रही है पुरी दुनिया दे विछ इंडियन होकी दी और खास्ता और गोलकीपर्स दी और श्रीजेश दी बहुत सब्सक्राइब दे रहांने इंडियन ओड़र तिम दे उनदे पिंडर तुस्की फरोटनं करिब जय खैड़र ओपन्जाब नहीं होना थामत उसाडिनाल या साडिसे होगी जुडन के मैं सारे मेहमना दा स्वागत कर दें और मैं शुरुवात करें चर्चा दी वाकफ थामत यसी तौन लेके चलिए पर उस तो पहला कुछ ग्राफिक सेगे नहीं मेरे को लिएक बार मैं दिखाद मां उस तो बाद मैं चर्चा दी शुरुबात कर लाँगा पहला तौन दिखाने है कि किस तरीके दा हुन तक दा पूरा पार्थी टीम दा सफर रिहाई ओलंपिक्स दुबारा जेकर असी ग्राफिक चला सकिए पहला मुकाबला हुनदा है पार्थी टीम दा न्यूजिलेंड दिनाल और तिन दो मैच ड्राउ हो गया ग्रूप स्टेज ता मैच सी नॉकाउट नहीं सी इस करके उथे पेनल्टी शूटाउं नहीं होया जी में क्वाटर फैनल छोया है अर्जिंटीना तो बाद सानों मुकाबला खेड़ना सी जिस दे वेच असी आयरलेंड नो हराया दो सिफर दिनाल बड ग्रूप स्टेज दा जिकर गरिया ऑस्ट्रेलिया एता बहुत यह थियासिक सी कि दिन दो दिन आल पार्थी टीम जिती और इनफेक्ट जड़े ऑस्ट्रेलिया नू करीब-करीब यह साल दे बाद दे वक पर दिनाल सी ऑलम्पिक सहरांच काम याब रहे हैं ग्रूप स्टे सब्सक्राइब कर सकते हैं जो अब साधी टीम क्वार्टर फाइनल दे विच परफॉर्मेंस करके आई है ओदा एक जड़ा मोटिवेशन है गया है वो सारे मुड़ान दे विच काफी हाई होएगा ते दूसरा जर्मन दे नाल साथा रिजल्ट काफी पॉजिटिव रहा है असी हमेशा इनननों काफी टाफ टकर देती है ते दूसरा असी जटदे भी रहे हैं ते जे असी गल करिए लास ओलम्पिक्स असी थार्ड प्रिशन वास ते जड़ा मैच खेटे से ओदे चभी असी जर्मन नो रहा है सिगा ते जे असी गल करिए क्वाटर फाइनल दे काफी टफ मैच सिगा ओदे विच जो बोडी लेंग्विज ती साड़ी टीम दी हो बहुत शांदार सिगी ते जे असी गल करिए लाइन दी हर्मन ते जर्मन जड़े हैं काफी वदिया कर रहे हैं गया नाल एक कमी ता जरूर होएगी अमित रोही दास दी लेकिन मैं सुमिज दा है कि टीम दा जो एक मॉराल है क्योंकि लास असी मैच सिर्फ दस प्लेर जनाल खेडे हैं ते असी इंग्लेंड वर गी जर्मनी या इंडिया दा को प्लड़ा पार इना सनोंदा है नहीं टीमा बराबर दिया ने बाट मैं समझ दा कि इंडियन टीम दी ज़िए असी ओवराल ऑलाम्पिक्स दी काल करिये ते प्रफॉर्मस जे सा अनल दे रहे हैं ते मैं समझ दा कि 60-40 इंडिया दे फेवर देव जुलों लेके चल दे आसी तो दू चल्डी गर चल्डी गर ते स्टेटियम दे हौकी स्टेटियम तो सभी है नल इस समय मैरे से होगी पार्थी टीम दिरेंदी है उमेश तरो कर दें उमेश देनाल ने राजपाल सिंग इंडियन होकी टीम दे सापका कप्तान ने उमेश ओवर टी यू बिलकुल जदो सापका कप्तान के देने कप्तान दे होते काफी जिम्मेबारी हों दिया और जदो असी लॉम्पिक शुरू नहीं होया सी मेरे खाल इंटर्वियू किता सी तरह ने कैसी जदो असी गोल्ड दे निडे पहुंचा गे यानि कि सेमी फाइनल पहुंचा के फेर गा मेडल पक्का हो गे जड़ा होन साथे दा सबस्वे मैचा जर्मनी ते इंडिया दा जर्मनी दीवारे सी गल कर रहे सी के जर्मनी टोटल होकी खेड दिया है टोटल होकी ता मतलब आम दर्शकन उजे समझाईए के डिफेंस भी थे अटैक को जर्मनी दी एक बड़ी मिशूर जर्मनी आड़े मांदे आ कि जड़ी तूनमेंट ते जड़े मैचिज ने वो स्ट्राइकिंग जड़ी लाहीन पारोल लाहीन वो जटाओं दिया पर जड़ी डिफेंस ते बहुत ज़्यादा बलीव कर दे डिफेंस एक एक गोल ते भी तूनमेंट जट दे रहे ने जिनने जड़ी डिफेंस उन्नों अपके में बीट का अर अपनी डिफेंस दी गाल का लिए राजपल जी के पिछला मैस ता में लागदा जिस सारे ने देख्या है तुसी भी देख्या सी पर गल भी किती सी दस प्लेर नाल खेले इंगलेंड दे टफ तीम के ही जानती सी अमीत दा जड़ा बाहर जाना मेंगा पैग यसी पर बचाव हो गया श्रीजेश दी गल बहुत जरूरिया करनी क्योंकि बलजीत स्टूडियोच सुन रहे होने तो अटे साथी ने गोल कीपर यानि के कीपर जड़ा पूरा करके रख रख रहा है श्रीजेश ने वारे था नों किला त जरी लिए टरीज तरीके नजी पिच्छो कमांड बैक साइज तो जरी जरी ओड़ार मेंगे चैटना डीवी बिल्कुर सेट करके रख धाक यहिंग जरी फॉरम लाइन प्लीक चाब्वांगे बारता यह ब्रड़ा रोल प्ले करे रहे है और यह श्रीजेश ते जरी डरी प पॉइंट्स ने मिलादा बलजीत भी मेरे नाल ने और आसी कोशिश करेंगे कि दो में मिलके भी सवाला सी कर सके पर इस तफ़ी पिछाले सद्राल गगन जी सी जुड़ रही ने और होकी बड़े दिल तो उना ने भी खेड़ी है अपा सारे ने देखिया मजुदा समेधे बे करीब करीब दो सवादो कंटे दा समा बाकी है जदो पार्ती खेडारी मेधान दे उत्तरन गे इस पूरे मैच नो लेके किस तरीके नल तुसी देख रहे हों सोच रहे हों एक्साइटमेंट बड़ा एक बड़ी देल बाद एक मौका मिले है इंदोस्तान नो पिछली आरे भी इंदोस्तान दी हौकी टीम ने बड़ा अच्छा परफॉर्म कीता सी सेमी फाइनल पिकर गे इसी ते ब्राउंस मैडल लेके आ इसी पर एस वार जैमें बलजीत ने किया है वी सान्नो एक बड़ा डिफरेंट फीलिंग आ रही है और बड़ा एक पॉजिटिव वाइब आ रही है क्युकि जेस तरीके नाल इंडियन होकी टीम पहले दिन तो ही प सेमी फाइनल जिती और फाइनल दिविच एंट्री हो जावे अचा सब तो क्योंकि आप सारे मैचीस देखने है अल्रेडी बलजीत में रिनाल ने ने बहुत सारे प्लेट्स दा नाम भी लेया पर बतौर कैप्टरन तुसी इंडियन होकी टीम दे रहे हूं तो अनो सब तो इंडियन टीम दे विच कौन लग रहे हैं? श्रीजेश एक बहुत ही ज्यादा मतलब ही रूलोद अच्छा रहा है और जैमें तो मैं सब्सक्राइब बहुत चर्चा है देखो गरगन जी इस समीना सोशल मीडिया ते होते हैं इंफेक्ट की श्रीजेश में एक नाम दिता गया है था वाल आफ एंडिया की बस श्रीजे यह बड़ एक होकोज तेम आप क्वार तेम डेखोने लिखने आफ मैं अटर अच्हा एंडिया कोछ तेम ख़ात अफितर नेंग्वर क cockade कर्णी रहा है कोल्कीफर ने सारी तीमनों नूग क्योंकि लास्ट मैं होंदा नो सारे प्लेयर देख रहे हो तो जेसा नो गोलकीपर ने इच्छे मैं ट्रभ्यून ची पड़ाया थी वी मनपृत ने एक दिता सी विव जेड़ी आउब गाला कड रहे हैं सी वो बजीत में गोलकीपर नो पता है भी जेड़ा गोलकीपर तो एक बड़ा इंपॉर्टन रोल जिन्ना गोलकीपर बोलके सारी टीम नो पड़ाये गा ते वो टीम जल्दी माल दी आप दी जेड़ी ट्यूनिंग आप मैच या टीम नो अलग लैबल टी लेजंदी बलकुल जेवे की गागनभाजी ने गाल करी है कि गोल की पर दी जडि़ी एक एक स्पीरियंस है क्योंकि शरीजिज दी चौथ फिय लूंपिक और जो जडी चार लूंपिक्स दा आओधा एक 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 स्पीरियंस है तजबबा है कितने रोंस में करता है पिछों जड़ी कॉलिंग है क्योंकि जड़ा लास असी मैच खेड़े हैं वह काफी डिफेंसिव रहे हैं क्योंकि इंग्लेंड अटैक जादा सी क्योंकि असी नंबर स्वेच असी डास रहे जादा सी कि औस टाइम ते गोल की पर तजर्बेकार होना बहुत जरूरी होंदा है क्योंकि ओ लाइज डिफेंस होंदी है और उनों कॉल करके राइट लेफ्ट करके कवरिंग देंदा है ते जड़ों क्रूशल मोमेंट होंदे है उस वेले हो सेव करता है ते टीम दा मुराल क शाफी बूस्त होंदा है लेकिन जे ज़सी गाल करिये हर्मन दी ते हर्मन ने विए एक बतोर ऐजे कप्तान बहुत सोना रॉल न भाया है जे मैं के देने मिए लीड फ्रॉम दी फ्रॉंट ये ज़दों टीम लोड पाई या गोल कटन दी ये गोल करन दी ते हर्मन हमेशा गोल देता है बिल्कुल टॉप स्कोरर ने जे पूरे बारा टीमा दे कप्टाना दी मैं कैटन सी गल करा तो टॉप स्कोरर ने इस समय हर्मना बतौ। तुसी जै मैं देखोंगे के लास्ट जड़ा प्लंटी शूट आउट से गा वो दे वेच भी पहले नंबर ते आके उनने शूट लगाया ते वो confidence शो करता है के भी मैं हैगा तुसी भी मेरे मोड़े ना मोड़ा लाके खेड़ो जैसी गल करिया ओवराल टीम दी तुसी देखोंगे कोई ऐसा प्लेयर नहीं है गा जिन्हें अपना contribution नहीं देता ये देवेच जेड़ा अभशेक नैन है तुसी इंगलेंड देगेंस्ट गोल की ते ओ एक दखा रहे है कि टीम दा मुराल किना हाई है मैं जदों भी किसे प्लेयर दी जरूर्त पेंदी है हर बंद अपना contribution contribution दे रहा है बिलकुल जैसी गल कर देया जर्मन परी दी तुसी ओधी फिटनेस देखो ओधा बिलकुल जलवा लेवल जेड़ा जिस लेवल ते खेड रहे है उना दे कोचिंग स्टाफ था भी रोल बहुत एम है अपने नाल थोड़ी देर देली जोड़े ने निकलना है मैं एक दो उना तो सवाल जरूर लेलमा मस्तो बाद मिरना पंकज का पाही जुड़ चुके ने मिठा पुरतों उ जड़ा सक दिया है गरगन जी मैं और चीज जाना निचो ना देखो पूरे देश देविचे सम्मेगाल हो रही है कि इस बार भी ओलंपिक्स तेवे छेड़े खेड़ रहे ने नौदास प्लेयर जड़े पंजाब तो है यह ने तो उत्ते जड़ा पास है एक प्लेयर तो दुझे प्लेयर ताको भी पंजाबी चीद देता जानदा होना में लग रहे है कि इस तरीके नाल महौल होईगा एक बेनिफेशल होनदा है या कि एक टास्क हो जानदा है कि तुसी कितना कि ते जे इस तरीके दी टीम चुणके फेडरेशन ने पर जी आता तो डेप ते एक जिम्मेबारी बदी होईए कि तुसी उस तरीके ना परफॉर्म करो एक स्टेक तो ज़ादा प्लेयर ना होना इस कि में देख जानदा है कि प्लेयर ने टीम चे जदो भी मैडल पिछले बारे भी देखलो असी भी जदो जुनियर वर्ल्ड काप जितने जी तास-क्यारा पंजाबी एमेशा ही होकी टीम होंदे है पंजाबियां था होकी देविचे बड़ा बड़ा रोल है प्राने इतनास प्रा बाकी जड़े प्रालमम है पिंचाबी जी पोल्लम है पिंचाबी जिखीन रहनले है उर उन्यूस्तुने देख भी ऑड़ा अच्छा पिंचाबी बड़े यंग मुंदे है है हर्मनुरोग वर्यों का बड़ा अच्छा कॉंभिनिशन है और इतनान शाल बड़ा तो मैं इंडियन टीम नो विष्क करता हूँ गुड़ लग अपने इमोशन नो कंट्रोल करके और जड़ा भी कोच प्लान करता है ज़े और एक चीज आद रखन जड़ी जर्मनी टीम है अखीरले सेकंड तिकर भी हो हार नी मन दी बिलकुल कैजूल होंदा है ताहिमी बड़े सेकंड सैमीफानल खेल रहा है एक सैमीफानल और अलरेडी कंक्लूड हो चुक Christ निदर्लेंड्स ते स्पेन दा और निदर्लेंड्स तो देख्या होएगा कि 4-0 देना बड़ी बंसरीड़ी गेम बना के वह फाइनल देवे चैन्टरी कर चुके ने सेकेंड्स सेमी फाइनल जदो खेड़ना होएज उसनों लेके भी कोई प्रेशर होदा है या अगया थे फरेस्ट मैच किसी तरीके ना कोई ऐफेक्ट करदा है सेकेंड्स सेमी फाइनल देती जिदे जदो सारी आँ टीमा एचा टीमा जो सेंड फैनल भने अबर सारी आँ टीमा एको जिगी हैं क्योंकि सारे इदी अच्छा खेड की आए है तो यह जड़ा आज परफॉर्म करेगा को ही जिदेगा प्रेशन तो बगयार केड़ेगा डिसुपलन केड़ेगा जोवी कोश ना प्लान है उसा ना केड़ेगा वी टीम जिते जी तो जैमें बलजी इतने के है भी 50-50 है मैं के ना इंडिया दा बिल्कुल सही है भी 60% इंडिया है क्योंकि इंडिया दा एक प्लेंटी कॉल्मर्स दा मेंशाए फीक पॉइंट होंदा सी हर्मन ने परफॉर्म कीता है ते अपने फॉर्वर्ड ने तो बड़ा अच्छा कॉंबिनिशन है तो बड़ा एक उमीद है भी ऐसी एक स्टेप अगी जामागे चलो सारे ही उमीद कर रहे हैं सर बहुत बहुत आनवाद साटेना जुड़न दे ले इस पुरी गालबाद दे विच शामल हों दे लिए उमीद कर दे हैं कि पार्थी टीम जिते गोल्ड बड़ा मैच खेड़न दे लिए ते फिर अपा फाइनल दे बेच तुसी भी थोड़ एक बहुत बड़ा नाम है होकी दा ए ओहो पिंडा या इलाक्या है जितों मौझूदा समय दे विच भी तिन प्लेयर हैगे ने जो इंडियन टीम दे विच खेड़ रहे ने पंकेश दारू कर दे हैं पंकेश जो बड़ी हूँ देखो ऐस वले मिठपूर स्टेडियम दे विच शी मजूदा और इथे मनदीब्र इस आरे इथे ही खेड दे रेने इन्हा कि बिल्कुल नेड़े मैडल दे पहुंच चुके हैं बिल्कु जी तटकना बिल्कु बदियां जी और बच्चाने सानु होता हैं तभी अगला मैच भी जड़ा जटके तो गूड मडल लेगें पहरी टेलीफोन ते गालबात हुई नर्वस सी मंदीब या खुश सी कि बिल्कु खुश का जी कि ना टीम पुरी कि ना खुश है और पूरी मीच वच्चा भी हैं मैच जड़ा बजिया माज जन्द जेता हुई वाटर फाइनल दे वेच रेड कार्ड मिलेया किडारी नो अमिद होरा नो और सुबाद चिंता वाद की सी गी आज भी एक मैसे बेहन लगा हो है हला कि किस तरीके देनाल हुँ टीम है इस वाइस नो देख लिए बिल्कु जी अपां दस परें खेले हैं जी तेंक क्यास देयां पंतारी मेंट और वो तेंप्रेयर खेले हैं जड़े अंप्यार से के ओ भी होना दे हंड़र परसंद उना दे फिर चल रहा जाए और फिर भी अपां खब हों तो बाद भी अपां मैच बज़े चिते हैं पिछले उलंग्तिक देवेच मुकावला जर्मनी देनाल सी जदो मैडल आया इस वार लगदा है कि सेमी फाइनल देवेच एक वार फिर हराया जाएगा बिल्कु जी बिल्कु बच्चियां इही अमी जोड़ी पांगे फिर आहीं अपने बंजादी ओड़ी और उपरवादी जोड़ी पांगे क्योंकि मंदीब फोरवर्ड पोजीशन ते खेल देने और गॉल मचीन भी मंदीब फुरानों क्या जानता हाला कि एस वार उनादी पोजीशन देखी जावे जांकि नवे खिडार पिल्को जी तौफा उदा ब्याक रहे हैं तो आप देखी मंदीब ने या तुसी देखे जाए हैं कोच मेरे नाल ने बचपन तो पहली बास ठीके नगे ही मंदीब फड़ाई सी मनप्रिद हो रहा नूफ फड़ाई सी की गालबात कर दें उमेज सी की मंदीब दूसरा ओलंपी खिड़न गे पिछली वार मैडल आया और मैडल ता रांगे सवार बदलेगा गोल ते नजरा हरके से दिया टिकिया हुई है मैच भाई मैच पहला अजदा मैच जतना फिर जड़ा नेक्स मैच होगा फाइनल ओदे लीपर पेर होके फिर गोल्ड लीग खिरन गेते गोल्ड ही लेकर हो कई दहाद क्या बाद एक मैच जतने की गलबात मंदीब ना तोड़ी हुई है मंदीब ने की कुछ किया दो नहीं बवंजा साधा इना ने रिकॉर्ड जड़ा तोड़ा स्टेलिया नुह रहा के वह एक पार्ती सारे होर भी गिमा वाले इना खुछ सन की होकी टीम ने करिश्मा कर देता आया जड़ी के स्टेलिया टीम बड़ा डार होंदा सी पहला ओ सारा डार निकल चुके आया कॉन्फि साधा काम सी इना नुह मोटिवेट करना थोड़ी होकी बड़ होंता है इनने स्याने हो गया होंता सम्टाइम जरो ग्रॉंड होंद या असी इना तो पॉचली दाया यार की चाल रहे है अंडिया टीम दिवच की यह होकी जड़ी ऑलवे सिखन दिया सो गुरू मंत्र हिया प साड़िशादी साज़े पंजावदे प्लेयं बेस्ट प्लेयर या सारे अपनी सायथे सारा अपना जरा कार देता हैं एक टीम फशकुंजनों लनीगी जरो टीम करोंगी ते ए चेम बॉच्छा लेघ दिया सब поступ 감사합니다 पर बड़ा वजिया सर्वाइब किता पार्थी टीम ने डिफेंस भी किते ही अच्छी बाद शूट उड़ते आखे अच्छी शूट शूट भी लगाई हैं ते शिरीजे ने अच्छा भी किता जेजे सट का अब आँ सेमी फाइनल देवेचे परवेश्ट अगरव ए मिठाप है क्योंकि परगर सिंग हो रहा ने जड़ा बूटा लगाया सी मनप्रीत मंदीप हो रहा दी नजर देवेचे सी देख रहे हैं और अगों ए प्लेयर जड़े ने तो अन्वान वाले दिनाज नजर आनगे और पूरे इत्थे डटे होई ने और इंतजार कर रहे ने साड़े दसवजे टीवी देखे ये सारे प्लेयर पिता को सारे बैर जानगे और देल दिया तड़कना है सोले सारे जरूर वदी हो यहने बिलकुल होता बड़ी नेचरल जी गाला कि जेमें-जेमें मुकाबला नेड़े आएगा जेमें-जेमें टाइम साड़े दसवजे दा क्योंकि कोई मिड्फिल्डर है कोई सेंट्रल फार्वर्ड है या फिर कोई डिफेंडर है दुझे बड़े पासे जदो अटेक हुंदा है तो अठर दाजर प्लेयर इकठे हों देने तो यह लाग दे कि जड़े गोल की परो कीमें बचा कर दे होंगे उन्हों तो समझने नह मैच अज खूऊबे ते पार्थी टीम जिते अचा बहुत स आरे ने हों तक हो के दा मुकाबला निहीं देख्या होणा सिर्व ज़र चुने होना तो लग रहे है कि त्र शायर मैच जिती है यह पड़े लोग सुपर स्पीशिय सुन देने राजपाल सिंग दी त्यारी की है ओ इस मुकाबले दिले की त्यारी कर रहे ने कि मैच देखना है बेशे को थोड़े देर रात शुरू होना पर मिन लागदा नहीं कि आज कोई होकी लवर रात नों सोएगा साथे टॉर्णामेंट चाहिए बड़ी कल करिये गवर्ण पुछ रहा कि कीवे मैच देखने नॉर्मल त्यारी हुंदे थो अड़ी बैगे टी-शिट पाके ते अपना नॉर्मल मैच वेखी ता नॉर्मल त्यारी चीए बड़ प्रेशर जरूर आज़ा है अच्छा मेरा सवाल इ मैदान दे उत्तर देने बड़े मैच दली की त्यारी हुंदी सी ओ समय ना चाहरें कि जड़ा इस तरीके नाल सेमी फाइनल होवे या और वाक वाक टूर्नमेंट्स दे उथे कोई हुंदा है कि सूपर स्पेशन सुन देने लोग की ठीक ही मैं अपना राइट बाला कदमी प हबाया पहला शूज केड़ा पढ़ना एदा ना सीगे कर दी कोई है सचते नहीं सी पर एजरूर हुंदा है कि जदो भी ग्राउंट उत्री दा ही परमातमा नाल है कि उत्रीदा है मत्था टेक के मत्था जलो बहार इंडियन प्लेयर ठीक दा इवन जड़े बार दे भी कोश सिगनल होगा मैच वास्ते है कोई एदा था कि कालर कोई फैवरेट सीगा वी एस फाइनल मैच एक कलर मेरा है गया कुछ बंदा कोई अद्दा दी सीगा सूपर स्टीज कुछ ने यद्दा ना कोशनी हा मेरा जरूर हुंदा सी कि मेरे जड़े शू स्टिक सी हमेशा ओंशा सब्सक्राइब और क्ल्राइब वहिंदा सी एड़ेटिक सी कलर था में सेव सिग दह्क हुंदा ती मैं यसलिंदा सबने काललों स्टेक सेम कई कोई थे दे जाइनल दा हुँ ने कोई नेएं कि प्रिज्च पालु ने सी अड़़ेस पर मेंना हो यह ने यह सेम कलर था ते शूज दा एक उजे रहने के अचा एक होंदाने कफटान कफटान दे लगदवाग होंदा टीम दा प्रेश्ट दा है यह तितलिया बड़े बड़े मैच जो नर्वस असी कॉमन वेल्थ के कि होर चीज़ देखियां कफटान नू ता नी नू सामपना स्ट्रेटीजी बनान फिर कफटान क्योंकि होंदाना लीडर होंदा टीम दा ते कदेदन दा महौल रहा टीम नर्वस ने सागी मैच तो पहला लेकिन शो नहीं कार सकते हैं अपना हमनों तकड़ा भी रखना है कॉमनवेल्थ गेम्स काफी प्रेशर सी पाकस्तान मैच पूल मैच वामनों जितना जरूरी सी ऐसी हो जितने साथ चारना अगला मैच इंग्लेंड नल सी सेमी फैनल मैच प्रेशर लिए प्रेशर मैंनों लुप थे हो बड़ा जुनवेल एक आपकिन है लग बने लेकिन हो अठाडी सिर्मामों लेकि इंडिया इंडिया पे दूजा सतर मिनिट कि ओ प्रेशर कदे चलिया राजपाल सिंग ने कि सतर मिनिट दी गेम है एही सब कुछ है जिन्दगी देविच एक और सवाल गौरब पुछ रहा है कि दो शब्द बड़े फेमस ने चक दे इंडिया ते सतर मिनट क्या इह प्रेशर वाकी रहा वाकी 77 मिनिट दी गेम और चक दे इंडिया क्योंकि फिलम तो बड़ी फेमस हो गया सी और जब उसी कौनवल सीगे तूसी तो इत्व पेलिकर दी और ऑजिल्दस्षी है पार है Hispanic के लिए इनमटे पर शोच्क दहन दे से कि में गाने से बड़े त्रीके नाड़ ऊदी बड़ी बड़ी है उन देजी अधी जेड़ा बोर्ड दे लिखना हुदा टाइमिंग जेड़ा पुठा चलता है सबतो पहला उनरे साब तो उसके मैच दाइम लिखना कि आठ पजे नॉर्मली जेड़े मैच होएने वर्ल्ड वेकप कॉल तो स्टार्ट कर दूं वक्के देना कि अपड़े प्लैनिंग चे डड़बड हो जीए चोटी-चोटी चीज़ां सी जेडियों करते हैं और बड़ी वड़ी होना ने एक करी पुछा थी ड्रेस मिंग रूम की सानों पोछले है कि देश की है अच्छा ने कोस्चन देश कहा रहा कोई जीडिस लैंड उन्नों देश कहिंदा प्या उन्हें दस है कि नहीं आज जीड़े एक सो चाली क्रोड दी जनता ए देश है इन्ना ने एक लैंड ते बैठे ने इन्ना ने सारे अंदर ना रख्या इंडिया तो उसी यो एक सो चाली पॉपुलेशन वास इन्नों जेतना कि एक सो चाली क्रोड लोगका दी अजनुमैंद की जीडिडी सभ्ण जथा गया उन्हें उन्हें पता होना जाए इक सो चाली क्रोड लोगका दी नियुट ऑनना थे जे कपटान दे प्रेशर डिफरेंट होंदा कप्तान तीरिन है। होक्की दे वेच जड़ी कप्तान दा रोला ओंदा फिल्ड था है यह आफ दा फिल्ड बहुत ज़्यादा रहें दा स्पेशली जए अलम्पिक गेम्स जए इशन गेम्स कमनवेल्ड गेम्स दिकाल करिया उत्हों दा जड़ा महौल बड़ा डिफरेंट हुंदा है उदे वेच सारी टीम नों बठाके फोकस रखना एक कप्तान दी जिम्मे बारी यह और मिलनों लादा है कि हर्मन जड़ा बखूबी नबार है और गोल भी देखो टॉप गोल्स उदे विच लिस्ट भी है टर्निंग पॉइंट की मंद्यों सेमी फाइनल पॉंचर्ड तक दा इस होक्की लंपिक वेच चे के टर्निंग पॉइंट के दा मैच लगे ता अस्टेलिया दा अस्टेलिया दा मैच सी होत तो पहला सी क्वाटर फैनल क्वालिफाई होगे सी पर जड़ा अस्टेलिया दा मैच सी अस्टेलिया दा मैच मिलनों आदा टर्निंग पॉइंट रहा साड़े व बहुत ही बदिया ने रही वह साथ पॉइंटाना क्वालिफाई कीता है क्वाटर फैनल असी दास पॉइंटाना कीता है उदा भी केता है सानु एज मिले आते आज जैसी से एंपल के एक सवाल हो रहा है हालां कि बलजीत तो भी पुछो गौरव जरूर गोलकीपर ने एक सवा दों आते ही कमाँगे दों आते प्रेश्या अइदे चैय कि टाइम अगेंस चलता प्या जड़ा श्राइक कर रहा हुग अगेंस टाइम आट साइकन्ड दा ताइम अगेंस चालता है जदो उन्हें विसल बाद जी कि टाइम स्टार्ट हो एना आट सेकन्ड दे वेच वेच गोल करना, फिनिश करना, आपर स्राइक लेनी लेनी, जड़ा दूसरा है, जड़ा फील्ड दे वेच भी आप जी अर्मन ने भी जड़े गोल कीते ने, उदे वेचे टाइम दी निया, विसरल दे तुसी एक्षल लेना, मिलना दूवांद आड़ा, दूवांद आड़ा प्रे दरसल यही गल है कि सड़े दा सपेज दा इंतजार है ते इसे इंतजार दे बचाड़े हर किस दे जहन दे बच है, बलजीत सड़ेना स्टूडी दे बच मौझूद में और मैं कोशिश करांगा कि होना सी थोड़ी जेकर स्ट्रेटीजी भी समझ सकी है, पहला तो ही उमेश लाग दे हुंदे सगे, वह विसल बच्जी ते तुसी रेक्ट करना है, तो दे वेच फिफ्टी फिफ्टी हुंदा सगया कि तुसी मेल गीता ठीक है, नहीं मेली रॉंग फूट होगे ताम ही तुसी गए, बिलकुल लेकिन एज इडिश प्लंटी शूट उट है गया, ये अधिवेच तुसी तुसी जे में तुसी टाइम नंगा रहे हो, भॉलनो तुसी चेस कर रहे हो, चैनलाइज कर रहे हो, राइट लेफ्ट प्रेशर अटेकर ते जाधा बनता जांदा है ता डिपल कीफर तनी फोड़ एजी लगता हों लग एज़ ता नहीं हुंदा क्योंक जमें गांदी होई भी है कि नजरा होनगी है कि राइट साइड मार देना लेप साइड आ ओज जदो डिब्लिंग कर दें उस दे बिछ नहीं हुंदा हाजी एदेविट ज्यादा चांसे जा गोल की पर दें दे के रोग सागता है जै और फुटबक चंगा है गया है ओबोलनु वाच करदा है डिले करवांदा है पेशन्स रख दे ते उस मोमेंट ते उस अपर हैंड हो जानदा है क्योंकि टाइम अगेंस्ट जा रहा है फॉवर्ड दे ज्यादा चंसे एदेविट गोल कीपर दे हुंदे तो ठीक है थोड़ी ही तो एक स्टेटी समय नहीं चाहांगे स्क्रीन जेकर तुसी इस बड़ी पास से आजाओ अब साड़ी को ले होकी दा ग्राउंड अजकल वैसे ब्लू टर्फ हुंदे मैं ग्रीम बड़ी है इमेज कर ली है अब जिटा गोल कीपर रहे है एथ है जिमें गलत है गलत नहीं गोल कीपर है तो समय नहीं क्योंकि श्री जदो अलर्टनेस जूट हुंदे है इतो फ्री हुट हुंदे है ओपनेंट जदो बोल लेकर आ रहे है अपने 25 तो उस वेले तो ही जमें एक चैस प्लेयर हुंदा है जो हो अपने मूव्स चालदा रहना है उसे तरीके नाल एदे वेचे गोल की पर दी पूजिशनिंग एक अपने पूजिशनिए कि तुसी प्लेयर्स नो अपनी राइट पूजिशन देनी है केडा डेंजर जोन है तुसी उन्हों कावर करवान है केडा लूज पॉइंट है गाइग है उस पास उन्हों तुसी अटैकर नो जान देना है जेदो नों गोल की पर मनलों के अटैक आपस्ट कॉम्बिनेशन जड़ा है वो बदिया होना चाहिदा है कि तुसी जड़ी भी कॉल कर रहा है उस कॉल हु ताड ड़फेंडर अपलाई करे उस चिज़ नो मनें मला सेम टीम ग्रांट के कॉल होगी है एस स्टलिक एकोई कोई वर्ट रहा है तोसी कहिवरी तुसी नाम भी लेके तुसी गळाल करें तुस्हीं सिर्फ कहरे हो कि यार राइट लेफ्ट लें कियोंकि उस वेले तुस्हीं पूरा नाम लेने हो ते टाइम निकल आ जानादा है क्योंकि फ्रेक्शन ऑफ सेकंड लेविच बोल ट्रेवल करती है तो डी दे विच आ जा जानादी है तो आप अपच अंडरस्टेंग क्योंकि नीचेंगी होनी जाएदे कि मैं तुस्ताडी बैग मेरे वाल हैगी है मैं तानु राइट लेट लेट तो तानु पदल लाग जानादा है कि मेरे नाल गलकार है क्योंकि बोल अगे ओवी डिफेंटर भी देख रहे हैं बिलकुल गोल की पर दी कमांड है किया है ओह तो कहलो कि शॉट जबना शॉट हैंड चाल दिया है शॉट हैंड दे विचसी लेख दे वसे तरीके ना सदी कम्प्निकेशन भी हैगियो तो काफी शॉट हैंड होनी एक और चीज समय नहीं जा रहे है क्योंकि जिनना आप जर्मनी बाड़े देख रहे हैं या पाड़ रहे शॉट है कि कोई इस तरीके ना कर दें कि दूसरी टिंग जादा आठेकिंग है तो औना दी पॉमीका लग लग प्लेरों दसी जाना है कि तुसी आज यह पॉमीका मञाश हर मैच दी जडी प्लानिंग है अगोर्डिंग तू टीम ही हुंदी है क्योंकि जर्मनी साइड ऐसी जोदो एक और गोल करना बहुत मुश्किल होए तो एहे क्योंकि असी देख रहे हैं कि साथी जडी ओवराल टीम लाई है जडी विचकी गुर्जंट सिंह है गया हार्दिक है गया इवन कि मनपरीज दी एहे फोर्थ ओलंपिक है गया उस ता ओधे एक्सपीरियंस दा सानू का सानू चार साल बाद अलमपिक सो घड़ें जड़े सिनुर प्लेज सी प्लेश भी स्वाजट खेट चूके है गया जो डो चूट फूपी क्योंकि तुसी बाउस पफसील देना रही गाल्दसी है कि जड़े पनल्टी कॉर्णर मिल रहे ने बहुत हाई प्रेशर मैच्छ अंदे यह जए विच के प्लेयर्स दा हर एक मूव ते क्योंकि दूसरी टीम भी उनना ही एफर्ड लगा रही है अब बिल्कुल डिफिनिटी वी जितना है जी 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 होर बाकी ओल्मपिक्स देगाल करें ते साथे प्लंटी कोर्णर बहुत ज्यादा अच्छे तरीके ना एक्जिक्ट होई है चीक है असी प्लंटी कोर्णर के लागा स्मोक के दियां तो तो अन्हों कनवर्ट भी करते रहें बिल्कुल बिल्कुल सो ओवराल जी जी देखिए ते कोचिंग स्टाफ यह दा है और यह प्छले पर चीथी साला तो जड़े भूज़े देख रहे नहीं हां जी हां जी एक होली होली होंदा हुदा सुदा कि अफी गाप सिगा इसे पहला देख देख दे एंग है कि अप्लेयर ही, मलोब हीरो दीपू मिकानवान देखे, बाकी फ्लेयर जेडे है गया, वहो के तरह ने कितनी लाग कर देखे लेकन इस लास लापिक्स देख खाल करिये है, सारी टीम एज एज टीम खेंग रही है